गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स, वेलकम टू पंजाबी क्लास अफ प्लस टू, स्टुडेंट्स एक कहानी बर्फदा धानव दी दूसरी वीडियो है, पहली वीडियो विच असी इस कहानी दे संखेप सार उपर चलचा कीती है, ते सफ़ा नंबर 74 अते 75 दे लास्ट सेकि पहरा तक रीडिंग कीती है, आज इस वीडियो विच असी पेज नंबर 75 दे लास्ट पहरा तो लेके, पेज नंबर 77 तक रीडिंग करांगे, पर कहानी नू अग्गे वदोन तो पहला असी पिछले काम नू दोरावांगे, दियर स्टुडेंट्स, असी लास्ट वीडियो जी दे कलम दी रजना है, इस कहानी राई लेखक ने स्याचिन ग्लेशियर दी तुलना बर्फ दे दानव नाल कीती है, इस ग्लेशियर उपर ताइनात सैनिका दे संगर्ष, साहस अते सिरड नू ब्यान कीता है, इस कहानी दे सफा 74 अते 75 दे लास्ट सेकिंड पैरा नू बहुत तेज उन्दा है, ते एक बर्फ दा टिब्बा साल एर्या पर तीत उन्दा है, असल विच बर्फ दा टिब्बा इस कहानी दे मुख पातर सुबेदार पूरण सिंग लेए वरतिया गया है, जो की एक सैनक सी, ते ओ बर्फ एठ दब्या होन कारण, इस दी कैद विच जो निकलन लई जद्धो जहद कर रहा सी, अचानक ओ टिब्बा तिड़क जान्दा है, अते उस विच उन्दार पूरण सिंग दी विशाल दे मुख तो हो जान्दी है, ओ गोठ्डियां मुदियां मार के सिर सुटके लमे लमे साल एंदा है, ते फिर जोर जोर दी अपने स पर चक्खर दा वेग तेज होन कारण ओ कोरना बना के बैठ जान्दा है, फिर जदो ओ अपने आप विच कुझ सुर्थ विच ओंदा है, ता अपने नाल दे साथी सैन का बारे सोच के परिशान हो जान्दा है, अते अपनी खोप्यां वारगी एनक ते जम्मी बरफनू रग करदा है, फिर अचानक ओ अपने नेडे एक मर्या होया लदाखी काँ वे कहरान रे जान्दा है, फिर लेखक ग्लेशियर बारे वर्णन करदा है कि ए निरी भरफ सी, जित्थे फोल नहीं ओगदे सान ते नाहीं कुरूंबला फोट दिया सान, ए थे अन्ता दी ठांड सी, ज इस विच आदमियां दा लहूं तक जाम जान्दा सी, पर लदाखी कान्व कदे कुजनी होया सी, पर अज अ लदाखी काँ भी मर गया सी, ताह इस तों सुबह दर पूरं सिंग नोँ पूरा जकीन हो जान्दा है कि सौ विश्वे एक लião लदाखी कां ही नहीं मर्या सी, बल् पर सब्तों पहला असी इना सफ्यां दे ओक्खे शब्दां दे उपर चर्चा करांगे। पेज नमबर 75 लास्ट पैरा पहला शब्द है मिथी तरतीब पाफ निश्चत कीती लड़ी दे अनुसार। नेक्स्ट है बुजियां हुईयां अक्खां पाफ निरास्ता दे नाल परियां हुईयां अक्खां जा निरास अक्खां। हाँजी पेज नमबर है 76, फर्स्ट वर्ड है जानलेवा ठंड, जानलेणवाली ठंड, नेक्स्ट वर्ड है निल्ली लै गई, लै गई is रोंग, लै दी जगाते आएगा पै, निल्ली पै गई पाव की सुन हो गई, नेक्स्ट वर्ड है परत, परत पाव एक तै, एक लेप, नेक्स्ट है अचेते, अचेते पाव की अचेत रूप विच, जान सुचेत रूप विच ना होना, अगला शब्द है ताप, तापतों पाव है तपस्या, जान पगती, जुरत साहस जान हिम्मत, बिला फोंडला, बिला फोंडला स्याचिन ग्लेशियर दे उपर एक पास है, यथे लातों पाव ही पास हुंदा है, पाव की रस्ता, जाँ पंजाबी विच असनों धरावी क्या जान दा है, दो पहाडा दे विचकार दी लंगन वाला रस्ता, जेक एल आई, जेक एल आई दी फुल फॉर्म है, जम्मू एंड कश्मीर, लाइट इंफेंटरी, पाव प जां सरहद, टाया, पाव की तिल्लेयां, जां टिब्ब्यां, जां बरफदा पहाड, अगला शब्द है, लितार दे, पाव की मिद दे, नेक्स्ट है, हित विच, पाव की हाक विच, जां लाब दे विच, असी और दुबारा अपनिया बुक्स पेज नूंबर 75 दे, पेरा तों कंटेंट नूं रीड करके इसनूं एक्स्प्लेन कर सकीए, हांजी लास्ट पेरा, पल्टना दी अदला बदली, मिथी तर्तीब अनुसार ही चल रही सी, वापस जा रहे यां टोलियां नूं सूब्यदार पूरण सिंग ने हरानों के वेख्या सी, उन्हा सारे य पाज में एको ही चेहरा सी, वदी होई दाडी, ठक्के होई उदास चेहरे, बुजियां होई या अक्खा विच ठहरी होई मौद, इना सत्रा विच लेखक ने एस पश्ट कीता है कि स्याचिन ग्लेशियर दे उपर, जो वी पल्टना ताइनात हुन दियां सन, ओ निस्चित क इती होई तर्तीब दे अनुसार उनना दी अदला बदली, पावन नु बदले आ, जा परिवर्तन उना विच कीता, जानदा सी कि जे एक पल्टन आउंदी सी, ता दूसरी पल्टन उसनु वेलियां कर दिन दी सी, पर जदो में ए पल्टना आउंदियां सन, जा वापस जान सुबे दर पूरण सिंग इना नुँ हरान होके वेखदा सी, ता ओ की महसूस करदा सी, कि इना पल्टना दे सारे सैन का दे चेहरें उपर इको जहे ही पावन दे सन, उनना दे इको जहे ही चेहरा मोरा मोहांदरा लगदा सी, क्यों? क्योंकि स्याचिन ग्लेशियर दे उपर लंबे समें तक ताई नयात रहन कारण, उनना सारें दे दाड़ियां वी वद जान दे सन, उनना दे चेहरे उदास थके टुटे हुन्दे सन, ते मौध नु बहुत नेड़िऊं तकन करके, इनना सारे सैन का देशियर अखा बहुत ही नरास हालत वीच उन दे सन, ते इंज परतीत उन्दा सी के जिवें मौत दा खौफ उना दियां अक्खा विच हमेशा लई बर्फ दी सीत वांग जम के रह गया हुवे। हांजी नाव पेज नंबर 76, गलेशियर तों जिवें वापस जान लग्यां वी, उना नू अपने जिवें लेवा ठंड विच खुशी इन्नी निल्ली पैगई सी के उना कोलों चेहरे ते जम्मी मौत दी परत वी नहीं सी पूंजी जा सकती। इस सत्रा तो सपश्ट उन्दा है कि बेशक एक पल्टन दूजी पल्टन दे सैनिकानों वेलियां कर दी सी ते जदों कोई होर पल्टन चार्ज लें दी सी ता दूसरी पल्टन दे वेले होई सैनिक जदों वापस जान दे सन ता बेशक को जिवें दे सन पर उना दे मना जान लेवा सी कि जिस तरह इंसान दे खून विच जा इनसान दा खून इस बरफनल जाम जान दा है उससे तरह उना दी ए वापस जान दी खुशी वी जाम गई सी जा दूजे शब्दाव चासी ये कह सकते हां कि उनना दे चेहरे वे ते उनना दे मना दे वेच मौत दा डर जा मौत दी परत नी जम चुकी सी कि जिऊंदे वापस जान लगया वी उनना दे चेहरे तो मौत दे खौफ दे पाव साफ नहीं हुए सन नेक्स पहरा सिद्धी प्राप्ती ले हजारा साला तों तब कर रहा सी हंज लेखक ने बियान कीता है कि इस glacier ते जो भी पल्टना ओंदियां सन वो पूरियां परियां ओंदियां सन पर वापस कदे भी पूरियां परियां नहीं जान दियां सन क्योंकि ए जो glacier सी ए बहुत सारे सैनिकानों निगल जान दा सी एही कारण सी कि जो पल्टन खोन स्याचन glacier ते आई सी उस दे सैनिकान दियां अक्खा विच वी अचेत रूप विच ही ए सहम ते ए डर समा गया सी कि कि ओ गलेशियर तों जिऊंदे जी वापस पर तवी सकन गे जान नहीं इस दा कारण ए सी कि स्याचन glacier बरफ दा एक जहाद दानव सी जो बहुत विचाल सी ते कई साला तों इस स्याचन glacier दी हालत सिद्धी प्रापत करन वाले किसे रिशी मुनिदी तरह सी जिस तरह की ए गलेशियर बहुत शान्थ अवस्था विच सी ते शान्थ पई ते सुन्सान परी अवस्था दे कारण ए इंज परती तो रहा सी कि जिमें ए हजारा साला तों तप कर रहा होवे इना सत्रन दा अर्थ ए निकलदा है कि कई वरेया तों इस गलेशियर दे उपर इंसानी हाल चल नहीं सी जहां किसे वी देश दे फौजियां जहां सैनिकां दी दखल अंदाजी नहीं सी इस करके ए गलेशियर वी शान्थ दे चुप सी पर जदों तों इस दे उपर सैनिकां दी हाल चल ते दखल अंदाजी शुरू हो गई सी इस बर्फ दे दानव दी फित्रत बदल गई सी हुन कुझ सालातों सैने का इस दानव दे ताप नू पांग करन दी जुरत करन लग पैसन ते बदले विच ओदे करोध नू पुगत रहे सन पावे है के हुन हजारा सालातों ए गलेशियर सुन सान सी इस दे उपर मनुखी आवाजाई दखलन दाजी जा हल चल नहीं सी पर पिछले कुझ वर्यातों दो देशां दे सैनिका ने इस गलेशियर दे उपर काबज होन ले अपनी हर्कत शुरू कर देती सी अपनी अपनिया गती विदियां शुरू कर देती है सन ते इस तरह कुझ वर्यातों सैनिकां दिया इना गती विदियां दे कारण इंज परतीत हो रहा सी के जिवे इस सैनिक इस बर्फ दे दानव दी तपस्यानू पांग कर रहा सन ते पांग करन दी हिम्मत कर रहा सन ते नतीजे वजों की हो रहा सी के ए बर्फ दा दानव करोध विच आ रहा सी पांग की मनुखी हल्चल दे वरोध पृती कर रहा सी क्योंकि मनुखी क्रियावा दे कारण इस दा तापमानवी वद रहा सी जिस करके कई वरी बर्फ तिड़क जान्दी सी, गलेशियर तुट जान्दा सी, ते ओदे विच हजारा सैनिक दफन हो जान्दे सन, जा बर्फ दे विच ही समा जान्दे सन नेक्स पहरा है, बिला फोंडला, ते हाले वी जेक एल आई ने मोर्चे मल्ले हो जान्द डोगरा दी अलफा कंपनी ने बिला फोंडला दा चार्ज संबालन पिच्छो ही उना नू विल्या करना सी, जेक एल आई दे गाईडा नाल अलफा कंपनी दियां तिन टोलियां बिला फोंडला वल कूच कर चुकियां सन, उना नू तोर के सुबिदार पूरण सिंग उत्थे ह खलोता रिहा सी, हंजी इस पहरे तोस पश्टुन दा है कि असलिव चे स्याचन ग्लेशियर दे उपर एक दरा जा एक पास जिसदा नाम बिला फोंडला सी, ओ दे उपर जेक एल आई कंपनी ने मोर्चे संबाले होए सान, पर होन मिथी होई तर्तीव दे अनुसार जेक एल आई ने मोर्चे तो पिछे मुलना सी, ते उन्ना दी जगा डोगरा दी अल्फा कंपनी ने चार्ज संबालना सी, एसलिए जेक एल आई दे गाईडना दे नाल ही, गाईडना तो पावे ए है कि जो ननु रस्ताव खोन वाले सी, राव खोन वाले सान, जा उन्ना दी अगव सूबेदार पूरण सिंग ने रवाना कीता सी, जित्थों तक नजर जान दी सी, बर्फ ही बर्फ सी, ओ थे कोई शा राह नहीं सी, किसे सडक दे बनन दी कोई संभावना भी नहीं सी, बर्फ नू बजरी दे, पत्थरा विच नहीं सी बदलिया जा सकता जित्थों सूबेदार पूरण सिंग दोगरा दी अलफा कंप्री ने तिन्ने टोलिया नो रवाना करदा है, ते अपने स्थान ते खलोता उन्ना वेखदा रेंदा है, जित्थों तक वी ओदी नजर जान दी है, उसनो बर्फ ही बर्फ नजर आन दी है, क्योंकि ओ बर्फ प्धा ही गलेशियर सि, ते स गलेशियर दे उपर कोई भी आवाजाईदा पका रस्ता नहीं सि, ते ना ही इस दे उपर किससे सडक बनाय जान दी संभावना जा गुंج जाएश सि, क्योंकि हजारा फोट डूंगी बर्फ ही बर्फ सि, ते बर्फ दे उपर बजरी दे वेच तब्दील नहीं किता जा सक्दा सी। पहलियां दो में टोलियां ओधी नजर दी हाद टाप की। बरफ दे उचे उचे टायां उले गवाज गईया सन। पिछली टोली दे जवान हाले वी तब्यां वांग दिस रह सन। जिमें पोजन दी पाल वेच जा रही कीडियां दी कतार हुंदी है। जदो सुबेदार पूरण सेंग अलफा दियां डोगरा दी अलफा कंपनी दियां तिन्ने टोलियां नू बिला फोंडला वले रवाना करता है। ना पहले दोंए टोलियां बर्फ दे उचे उचे टायां जडी तिब्यां दे उल्य गवाज जांदी है। पफिछली ते तीसरी टोली जिसदे वेच कुल पांच जवान सन। उसन। अजेवी बर्फ दे उपर तुरे जा रहे एंज प्रतीत हो रहे सां जिमें बर्फ दे उपर कोई काले तब्बे होन ते इस तरह ओ टोली दे जवान जो की दूरों तब्ब्यां वांग देश रहे सां उनां दी तुलना ओ एंज करदा है कि जिमें किसे खाणे दी तलाश दे व जो बर्फ दे उपर तुरे जान दे नजर आ रहे सन, जो जा आता उसनों कीडियां वांग लाग रहे सन, ते जा बर्फ दे उपर पे तब्यां वांग परतीध हो रहे सन ओवी पहलियां टोलियां दी मिथी होई बर्फ नू आपने पैरा हेठल तार दे तुरे जा रहे सन पाविया के जो तीसरी टोली सी इस तो पहला जो दो टोलियां पहला लंग चुकियां सन ते उना दे लंगन तो बाद जो रस्ता बनेया होया सी ओ बर्फ दे उपर उसे रस्ते नू मेद दे ते उस दे उपर ही तुरे जा रहे सन गलेशियर दे खत्रयां नू त्या आनवेच रख देयां एको रावर्त ना ही हेत वेच सी पारे जुरूरी नहीं सी के मिथ्या होया राहारवार स्याचिन गलेशियर नू वी मनजूर ही होवे इस दार्थ ए है कि तीसरी टोली पहला दो टोलियां दे कदमा नल बने होय रस्ते नू वर्त रही सी क्योंकि गलेशियर दे उपर हमेशा बहुत खत्रा रहनदा सी किसे वेले कितों वी बर्फ दे विच पाड़ पै सकदा सी इसलेए पहला वर्ते गए रस्ते नू ही त्यान विच रख्या जानदा सी जा उसनू वर्त ना ही लाहे बंद समझा जानदा सी पर ये निश्चत नहीं सी कि जो रस्ता इंसान मेथ लेंदा सी ओ रस्ता स्याचिन गलेशियर नोँ मी सविकार हुए क्योंकि गलेशियर दे उपर किसे वेले वी मौसम बदल जान्दा सी ते मौसम बदलन दे नाल रस्ता वी बदल जान्दा सी कई वार बर्फ तड़क वी चान दी सी इस गल्दा सब नूँ पता सी इसे करके गलेशियर ते कदी कोई इकला नहीं सी तुर्दा उस टोली विच वी पांच जाने सन किस टोली विच जो की तीसरी टोली सी उना दे लख पहले सैनिक तो लेके पिछले सैनिक तक एको रसे नाल बज़े होए सन सो गलेशियर दे उपर जो खत्रा सी उसनों महसूस कर दिया होया जा उस तों जानूं हुन दिया होया कोई वी सैनिक कदी भी गलेशियर ते इकला नहीं तुर्दा सी ते एसे लिए इस तीसरी टोली दे सैनिक वी इकले नहीं जा रहे सन इस टोली विच कुल पांच सैनिक सन त तां जो मुश्कल आउन ते उह एक दूज्य दी सहायता कर सकन. Now students, we will discuss the difficult word meanings of page number 77. Number 77, difficult word meanings, तरबक्या, पाव की कंब्या, हेक, शाती, पाड, द्रार. Next word है, अनक्यासिया, पाव जिनना बारे कोई अन्दाजा ना होवे. Next है, होनी, होनी तो पाव है किस्मत, जा पाग, नसीब. Next है, नेग, पाव की गर्मी जा गर्माईश. फित्रत, सुबा, सत्थर विशाके, सत्थर विशाके बैठन दा नहीं सी, पाव की अफसोस करन दा वेला नहीं सी. अगला शब्द है, मोड, अरंब, जा शुरुवात, मोयां दे, मर्यां दे, जा मार चुक्यां दे. Last word है, command पाव की काबज होन दा, जा अधिकार विच लेंड दा. होना सी, इस page दे content रू रीड करांगे, ते इस दे उपर discussion करांगे. हाँजी, होना सी, page number 77 दी, विशा समगरी दी, रीडिंग करांगे, ते इस दे उपर विस्थार दी नल, चर्चा करांगे. हाँजी, एक दूजे तो, दूर चल दिया, वी, उस रसे ने सब नू आपस विच जोड़या होया सी. कि इस रश्ये ने, ओ रशा जो पंजा सैन्द का ने आपने अपने लगधी नाल बन के बन्या होया सी, तो इस रश्ये दी वजा नाल ओ एक दूझ्ये दी नाल जुड़े होये सान, इस तरह ओर लोड पैनते एक दूज़े दी सहायता कर सकते सन। पूरण सिंग दोगरा दी अलफा कंपनी दीयां तिन्य टोलिगा नू रवाना कर रहा हुंदा है ते उना वल तक रहा हुंदा है। आपके ग्लेशियर दोपर जो वी अवस्था सी ओ बिल्कुल सही सी। अचानक ओ तरब क्या उनने मद्दम जीयां चीकांदी आवार सुनी। पर अचानक सुबेदार पूरण सिंग कंप उठदा है क्योंकि उस दे कन्ना विच इनसानी चीकांदी आवाज मद्दम जी आवाज सुनाई दिन दी है। बर्फ दी है कि एक तेक होर पाड पै चुकिया सी। बर्फ विचकार ले सैनिक दे पैरा है ठोपाटी ते पाड फैल के अगले ते पिछले सैनिक दे पैरा तक पहुँच गया। इस तो पहला कि बाकी जने संबल के बचादी कारवाई कर दे विचकार ले जवान दे नाल ही पाड वेच खिचे गया। असल वेच सुबेदार पूरण सेंग दे तरबकन दाल जना डारनल कंब उठन दा कारण एसी के उस दे कन्ना ने बहुत ही हौली ते मदम जी अवाज वेच कुझ इनसानी चीकां सुणियां सन। ते ए इनसानी चीकां उनना सैनिकां दियां सन। जो तीजी टोली दे सन। असल वेच जो दो ए तीसरी टोली दे पंजे सैनिक पहलियां दो आ टोलीयां दे बनाए रस्ते नू लितार दे जारहे हुं दे हन। ता अच्चानक उनना दे पैरा हेट ली भर्फ पाव की भर्फ दी शाती दे उपर एक दरार पैजान दी है। ए दरार पंजा विच्चों विचकार ले सैनिक दे पैरा हेट पही सी। ते पैरा हेट बर्फ पाटन तो बाद बर्फ दा ए पाड फैल के अगले ते सब तो पिछले सैनिक दे पैरा तक पहुँच गया सी। ते इस तो पहला कि उस विचकार ले सैनिक दे नाल दे सैनिक अपने अपने जा उस दे बचा लई कुछ सोच दे जा कोई कारवाई कर दे। ए पाड एनी तेजी नल प्या कि पंज दे पंज जवान बर्फ दे उस पाड दे विच खिचे गया। क्योंकि चे गया क्योंकि पंज दे पंज सैनिक एक दूसरे दे नाल बज्जे होई सान। ए पाड हजारा फुट डूंगा सी। ए होज या हादसा कोई पहली वार नहीं सी होया। बर्फ अन के आसियां थामाते वाट दी रहन दी सी। सैनिक उना पाड़ा विच समा जान दे सन। स्पैशल कपड़ियां दा निग उना नू कई-कई दिन जिऊंदा वी रख दा सी। पर पाड अंदर दी आखरी नींद सोना उना दी होनी सी। जिना सत्रा मीच एक स्पैन कीता है कि जिस पाड़ दे विच ओ जवान खिचे गए सन। ओ पाड़ हजारा फुट डूंगा सी। ते इस तरह एहो जे हाद से इस स्याचन ग्लेशियर दे उपर कई वार हो चुके सन। पापकी कई वार बर्फ दी है कि ते पाड़ पैसान ते इना पाड़ां दे विच एसे तरह ही सैनक समाए सन। क्योंकि कई वार बर्फ जयी हो जे हाधा तो पाठ जान दी सी। जिना थामा बाले कोई भी अन्दाजा जा कोई जानकारी हुन्दी ही नही सी। कई वार इना पाड़ां विच छैनक जिदो डिझ जान दे सन। जिदो कई दिना तक बर्फदे इना पाड़ां दे विच जिऊंदे वी रहन दे संद। पर फिर वी जिऊंदे वापस इस पाड़ विच्छु नहीं निकल दे संद। उन्हा हजारां फुर डूंगे पाड़ां विच डिगना, तो बाद कई दिना तक जिऊंदे रहन दे वी मौत रुपी आखरी नीद सोना उनना दी किसमत बन जानदा सी क्योंकि स्याचन ग्लेशियर जहा ग्लेशियर सी जित्थे पय होई पाड विच डिग्गे होई सैनिकानू लबना जा उनना बचोना असंभव सी और गिनत सैनिक होन तक ग्लेशियर दे पाडा विच समा चुक उनना दे जिसमा दी घरमी उनना दे एहसास दा निग ना ब़र्फ दी फित्रत ही बदल सके सां ते ना ही ग्लेशियर दी पोख ही मुकी सी इना सत्रों तो कीस पश्टुन्दा है कि आज तक कई वार स्याचन ग्लेशियर ते बर्फ दे विच दरारा पहिया सन ते इना दरारां दे कारण बर्फ दे पाटर नाल कई सैनिक जिनना दी कोई गिंती ही नहीं है उना पाड़ां दे विच सदा दी नीद सौचुके सन इना पाड़ां दे विच डिगे हुए सैनिकां दे सरीरां दी गर्माईश उना दे एहसासां दी गर्माईश दे बावजूद वी बर्फ दा सुबा नहीं बदलिया सी हुनने थे बर्फ दी फित्रत जहां बर्फ दे सुबा आदा की पाव है बर्फ दे सुबा आदा पाव ए है कि स्याचन ग्लेशियर दी बर्फ हजारां सालां तो जम्मी होई सी ए बर्फ हजारां सालां तो शांत सी ते इनसान नो कोई नुकसान नहीं पहुंचा रही सी पर बर्फदा सुबा एंदा है कि जदो बर्फदे नाल इनसान छेड़ शाड़ करदा है ता बर्फदा दी फित्रत है कि उप बदले विच करोध विच ओंदी है ते इनसाना नो निगल दी है सो होन इस स्याचन ग्लेशियर दे उपर एही हो रहा सी ये ग्लेशियर दे उपर काबज हो उन लई एक ग्लेशियर दो देशां दे दर्मियान एक जंग दा मुखास बन चुका सी जिते ना के वल इनसाना दी हरकत हो रही सी बलकि गोड़ा बरूद वी चल रहा सी ते इस गोड़े बरूद दे कारण बर्फ दा जो सुबा सी उस सुबा दी बली सैनिक चड़ रहे सी एबर्फ दा दानव एक ग्लेशियर बहुत सारे सैनिका नो खा जुका सी पर अजेवी उस दी पोक खतम नहीं होई सी पाव की अजेवी सैनिकां दा इस दानव दी पेंट चड़ना जारी सी उन्हें हरान जया होके अक्खा मलिया बर्फ दा पसार दूर जाके सलेटी असमान विच इकमिक हो गया सी चिटी बर्फ उते काले तब्यां दा कोई वी चेन बाकी नहीं सी उन्हें सत्रा उपरोकत सत्रा दे नाल जोड़ दी हान जदों सुबेदार मेजर सुबेदार सुरी सुबेदार पूरण सेंग दे कन्ना विच मद्धम जेयां चीकां दी अवास पैंदी है तो ओना चीकां मल पल्टदा है ते हरान चक्रित होके अपनी यह अखानों मलदा है पाव की जिद्रों ओ चीकां आया सन उस पासे ओ त्यार नाल विखंदी कोशिश करदा है पर उसनों दूर तक केवल बर्फ दा ही पसार बर्फ दा ही फेला नजर होंदा है जो की सलेटी रंग दे असमाल नाल दूर तक उसनों एकमेक होया परतीत होंदा है ओ बर्फ जिस दे उपर उसनों तीसरी टोली दे सैनिक पेला काले तब्यां वांग नजर आ रहे सान होन उस बर्फ दे उपर ओ काले तब्यां दा कोई चिन नहीं सी पावकी ओ काले तब्यां रूपी सैनिक होन बर्फ विच समा चुके सान मर्ण वाले विच अल्फा कंपनी दा कमांडर वी सी पर ए वेला सत्थर विशा के बैठन दा नहीं सी जो तीसरी अल्फा कंपनी दी टोली सी ओदे विच जो जवान पाड़ दे विच समाई सान उनना विच इस कंपनी दा कमांडर वी सी पर ए समा उन इना मर्ण वाले सैनिकां दी याद विच अफसोस करन दा नहीं सी बलकि इस तो में किते ज़्यादा जुरूरी सी बिला फोंडला दी कमार नू संभालना हाले ता मुड सी कोज दिना नू एहो जी याँ कटनावा आम वांग जापन लाग पेनिया सान खाली हो गया थावा मुड पार जान गया जिन्दगी ने पहला वांगी तुर दे रहना सी इस कंपनी दे कंपनी दी तीसरी टोली दे सैनिका दा बर्फ जिसमोना अजे शुरू आत सी क्योंकि आए दिन एहो जी याँ कटनावा होने याँ सान आए दिन स्याचन ग्लेशियर दे उपर कई सैनिका ने बर्फ दी पेंट चड़ना सी ते होली होली एकटनावां दी इना सैनिका नू आदत जही हो जानी सी पावोना वास्ते ए बहुती सिदारन गल जापन लाग पेंडी सी क्योंकि जदों सैनिक बर्फ दी पेंट चड़ते सन तो उना दी खाली हो गई थानों दूजे सैनिका नाल पर दिता जानता है ते इस तरह इना सैनिका दे मौत दे उपर अफसोस जिंदगी ने पहला वांगी तुर दे रहना सी पापकी स्याचन गलेशिर दे उपर सैनिका दा आउना बर्फ दे वेच समोना दे उना दी थान ते नवे सैनिका दा आउना इस तरतीव दा इस रुजान दा जा इस मिथी होई तरतीव दा इस तरह ही चल दे रहना सी मुया दे फिकर नाळों वी पहला फिकर बिला फोण्डला दी कमानदा सी पलतन दे कमान अफसर कोल इस मड़े कोई वी वाधु अफसर नहीं सी जिन्नों बिला फोण्डला दी संबालने पेजिया जा सके असल वेच मरे होई सैनिका नालों की ते ज्यादा चिंता बिला फोंडला ते काबस होंदा ते इसनु संभाल के रखन दा सी क्योंकि ए ओ दर्रा जहां पास सी जिस दे उपर कब्जा देश दी सुरक्ख्या दे हेत वेच सी इसलिए सैनिका नालों ज्यादा इस दे उपर अधिकार रखना ज्यादा ज्यादा जरूरी सी इसलिए पल्टन दा जो कमान अफसर सी उसकोड कोई वदू अफसर नहीं सी जेसनु बिला फोंडला दी संभाल देली पे जया जा सके सारे अफसर आपो अपनी थाई पोस्टना दी जिम्यवारी संभाली बैठे सन होने इसनों बिना होर कोई राह नहीं सी के फिल हाल सुबेदार पूरण सेंगनू बिला फोंडला वाली कमपनी दी कमान सौप दित्ती जावे के असल वेच दोगरा दी अलफा कमपनी दे कमानडर दी मौत तों बाद जो पल्टन दा कमान अफसर सी ओदे सामने एक दिक्कत आ गई सी के ओस कोल होन कोई वी वाद्धू जहा अफसर नहीं सी जेसनों ओ बिला फोंडला दी संभाल करन दी जिम्यवारी सौप सके एसलई उसने सुबधार पूरण सिंगनों ए जिम्यवारी सौप दिती सी असी आज पेज नमबर 75 दे लास पैरा तो लेके 76 दे 77 तक रीडिंग कीती है तुसी इनना सारे सफ्यानों दुहरोना है अगली वीडियो दे विच असी नेक्स पेज दे रीडिंग करांगे